असलाम अलेकूम वेलकम बैक विद विली प्लेस दोस्तों क्या हाल चाले तुम सब के भाई आज हम बहुत मज़ेदार किसम का गेम खेलने जा रहे हैं दो आर्च राइवल्स को हमने कंबाइन कर दिये पाकिसान इंडिया की हमने कंबाइन टीम मना दिये और इसी तरह इंग्ल हमें कप्तानी भी करें फिर हैं विरात कोली मुहम्मद रिज्वान विकेट कीपर हैं हार्दिक पांडिया शादाब खान शाहिंजा आफरीदी नसीम शाह जस्पित बुम्रा और उसके बाद लास्ट में हैं हमारे पस लेफ्टीव कमाल की स्पिनर कुल्दी प्यादफ और इंग्लेंड की लाइन अप देखी जाए तो उसमें सबसे पहले एलेक्स हेल्ज ऑपन करें त्रेविस के साथ पिर हैं स्टीव स्मिथ फिर हैरी ब्रोग जॉस बटलर विकेट कीपिंगी भी फ्राइस अंजाम देंगे आज ग्लैन मैक्सवेल ऑलरॉंडर जबर्दस किसम के लियम लेविंग स्टोन बहुत बड़ा हीटर पैट कमेंस मिचल स्टार्क कप्तानी बाइदावे पैट कमेंस कह रहे हैं मिचल स्टार्क जोफरा आर्चर और लेग प्रेक हैं जी आदिल रशेद तो गाइस मैं जा रहा हूं सीधा ग्राउंड के अंदर लेकिन उससे पहले रहे हैं पाकिसान इंडिया 11 की चूस की हमने हैट कमेंस मिचल स्टार के बास नया नया गेंद और ऑन स्टार्क इस डेंजरस रोहित शर्मा हिट मैं हेर गो स्टार्क फॉस्ट बॉल भाई खेली एक्स्ट्रा कवर की तरफ खुबसूरती से टाइमिंग कर दिये चार रंस के पॉल ओ ब्रो सीधा मिस कर गया गाइस केट्स का लासमी मताना कोमेंट्स में कैसी लगी है मैंने खुद ही काईस डिजाइन की है और अची शॉट है को रोहित शर्मा का भाई सूपर डूपर कवर ड्राइव एक और इतना मज़दार पेच्छ है गाईस पॉल बले पे बहु क्विक रनिंग भाई फॉजी भाई डाइव फुल लेंथ डाइव की है अन स्ट्राइक आगे हैं भाईजान फखर जमान गाईस मैएक बात बताना भूल गया ये मैच भी दस ओवर्स का ही है एंटर्टेनिंग मैच मिलेगा देखने को और जबरदस शॉट भाई फखर जमा मैं चलो शर्मा जी ओवर तर टॉप जाना होगा भाई सहाब तुम लोग चेक करो मलाई कितना खेल दिये ये डैट वाज़ चिप शॉट बैक फूट से खेली पॉइंट की उपर से चाहरंस हैर गोज फॉजी ओ ब्रो नो ओ ब्रो फॉस्ट ब्लो पहला आउट हो गया पाकि आउट होगे है क्रिकेट इस वेरी फॉनी गेम गाई बाबर आजम आगे हैं भाई फॉर इश ओ इस यह 11 के रहूं पाकिसान इंडिया 11 आज़ बाबर भाई हैर वी गो फिर्स बाल बाबर ने जबर्दस ड्राइब की कॉन्फिडेंट ली भाई कम ओन हिट मैन भाई साब जस्ट क्लियर कर दी मिड़ ओफ ओर फॉर शुकर है डीप नहीं खड़ा वत अउपड लिया वा तो स्टार्क ने हेर गोज रोहिद शर्मा वांस अगें ब्यूटिफुली प्लेड फॉर आज तो लग रहा है रोहिद शर्मा चुरा के लिए है विरात कोली और बाबर आजमी कवर ड्राइब्स भाई एक टीम में खेल रहे हैंना तो हर कोई वो शॉर्ट्स खेल रहा है यार कमाल की बैटिंग के रहा है गाइस गाईस लाइक मार दो भी तक नहीं अगर किया तो फॉर रन से लाइक कर दो यार ओ एक और ब्रिलियंट शॉर्ट बट टाइमिंग अच्छे से नहीं हो सकी लेकिन दो बन जाएगा बाबर भी क्विक है रोहिद शर्मा भी ले ही लेगा ओ या बाई टू टू टेक हैं रोहिद शर्मा रनिंग में माटे हैं भाई साब रनिया पर बन जाता है एकसर अबे यार बट कोई नहीं चलो खैर रोहिद शर्मा अपना काम कर ये गाईस और अब आ रहे हैं ओ भाई दा ग्रेटेस्ट बेट्समन इस सदी के भाई सदी के दू नहीं सदी जाद हो जाएग कमाल है भाई कमाल है विरात कोली का वंस अगेन गाईस विरात कोली और बाबर आजम इस चैनल पे एक ही वक्त में क्रीस पे मुझूद हैं बट कितना बुरा शॉर्ट खेल है बाबर यहां पर प्रेशर लेगे बाबर खोईने 2942 इस पाकिसान और इंडिया 11 विरात कोली ऑन हाथ में आर्चर डू कोली कोली ट्राइव जट फॉर ओवान भाई फील्ड खुल चुकी अब जरा सिंगल डबल्स जादा देखने को मिलिंगे इस ग्राउंड में मुहमद रिजवान ने आना है हार्दिक पांडिया ने आना है देकने हिट बिग और एक और प्यूर्टिफ इस टाइम यह क्लियर हो जाएगी जस्ट ओवर जस्ट ओवर भाई बाबर आजम यहां पे शौट्स देना शूरू हो गया भाई शजदा अपना पैट कमिन्स आया जी ओवर करने के लिए बाबर का बॉल इस वक्त मुझा लग रहा है फुट बाल की तरह नसरा आ रहा रहा कोली का जबर स्ट्राइब बट नो रन सीधा फील्टर के हाथ में पैट कमिन्स अच्छा गेन बास है गाईज कोली ओन स्ट्राइक भाई इन फिल्ट के ओपर से भी खेल सकता हूं मैं ओ नो ओ ब्रो येस यार ओ येस विरात कोली है भाई टेंशन निलेने का यहां पे चार के लिए कोली का व्यू चेक करो गाई इस पैट कमिन्स वो सामने से भागा आएगा और कोली तयार है एक और ब्रिलियंट के शॉट के लिए ये चेक करो भाई लेवल शॉट होन लगा है बैक तरीफे जादा कर दिया बॉल एक्स्ट्रा बाउंस हो गया चलो कोली यार आ रहा है बैक अफ ते लेंट खेला रहा है दो आ सकते हैं थैंक यू जी थैंक यू सो मच जी जो भी एना ये दो रंस करवा दी इसने मेरे हैरी ब्रुक था भाई काफी डीप खड़ा था बचारा प्रेशर में आ गया ये इतने बड़े प्लेयर्स खेले हैं पिस पे आदल राशिद के पास वाइदा है आदल राशिद ने भी गायस भी आना ओवर करने के लिए आदल राशिद भाई आई गया है साथ ही नाम लिया साथ ही आ गया 55-42 इस वक्त स्कोर है पाकसान और इंडिया 11 का कोली ने खेली डीप मिट पिकेट पे जिस्ट आ वन ओके और आदल राशिद ने एच लगाता है शार बटलर की गलती नहीं है इसमें बट आदल राशिद ने एच लगवा दिया गायस हमारा एक दम से खामोशी चागई थी बिलकुल यार शॉट ओ सीधा फिल्टर के हाथ में हेर वी गो शॉट है वही कोली का जबरदस स्वीप शॉट फॉट फॉर वान कीपस स्ट्राइक ग्लैन मैक्सवेल एक और स्पिनर मुझे यकीन था कि आएगा क्योंके स्पिनर को थोड़ी मदद मिली है तो साधी पैट कमिंस ने जबरदस कप्तानी किये और उन से लेकर आया है एक और स्पिनर को नो नो रान वापिस हो जो कोली पैक यह चोका मिल सकता है या भाई विरात के बले से निकले और गेन कैसे रुख सकता है फैर गाइस मजा आ रहा है इस पार्टनर्शिप का बाबर और विरात को देखने का एक ही वक्त पर क्रीस पे तो गाइस लाइक ठोक दो फॉरन से यार देखो तुम लोग लाइक नहीं कर आगे हैं जी एक और स्पिनर भाई साब आज पका प्लैने इनका के स्पिन में पताना है और बाइद वे तीन ओवर्स रह गए हैं काम थोड़ा ठंडा चल रहा है हमारा भाई साब काम उठाओ बाबर साब बाबर ने सुन तो ली है बट फिल्टर मौजूद है अब भागा भी नहीं है बट दोगी मैंने का चोका है पका या आउट है बट यार बच गे हैं एक रन यह वाला एरिया ग्राउंड का काफी ज़्यादा गाइस लंबा है उस तरफ से वो चेकरो कहा नुकर लग रही है यार यह समान सेवन्टीवन फोर टू भाई कोली स्कोर चुको वाट अकैच भाई आदल राशिद भाई इतना लमबा ग्राउंड इतनी लमबे नुकर इस तरफ यार विराथ कोली से भी पहार नहीं हुई भाई विकिट लेगी आदल राशिद लेगर लेइंग स्टोन का मिली आदल राशिद का अच्छा कैच कोली हमारा चला गया श الز 100% effort दे रहे हैं England Australia मिल के आज क्योंकि आज लागत बाजी का मैच है भाई गोरों का और एशिया के जबर्दस टीम्स का मैच है यह अपस में रिजवान गोज बिग रिजवान गोज बिग बट क्लियर नहीं कर पाया बट दो बंजे का नो जिस्ट आ वान बिग शॉट चाहिए गाईज इस सोवर में एक रन और सिर्फ छे रन जाया भी तक उठा तो दी है क्या यह दूर भी गई है जी हाँ यह गई है और यह पार गई है कमाल का शॉट फॉम बाबराजम अंडर प्रेशर भाई प्रेशर एक और तेज गेंड कमिंस का रिजवान भाई साही नहीं आरे गेंड के उपर गाईज सिर्फ दस बॉल्स रहे गें और मैं नहीं चाहता कि स्कोर रुके बिल्कुल भी यहाँ पे रजी भाई तेज जाना होगा नहीं कनेक्ट कर पाए सिर्फ एक बाबर ऑन स्ट्राइक बाबर पर जिम्हतारी भाई हाई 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 बाबर ने शॉट दे दिया प्लीज निकल जा के अप में ओ निकल गई जिट गोज अल वे फर पॉर बाबर आजम प्लेंग अ ब्यूटिफल नॉक यहाँ पर पाकसान इंडिया एलेवन पैट कमिन्स वंस अगें स्टीमिंग इन बाबर तयार बैक अब कड़ा के दार शॉट यार ओ ब्रो बाबर आजम ओ भाई हुज एपसलुक्ली हुज यार कोई प्लेयर को डिलेयर करने का सीन है मैं चाहरों पंडिया को पेचते हूं रिजवान में को को रिजवान भी आप जाओ तरह वाश्रूम करो जाके लेकिन कोई नहीं मारेंगे रजी भाई ओ भाई इस तफ़ा फुल वेट करके मारी है और एक और बड़ा है और नई भागो भागो रुकना नहीं है बाबर भाई तेस हो जो रान अट हो सकते हो I think touch and go है 50-50 है बट मुझे भागना था यहाँ पे और I'm gone या इस गॉन बाबर आसम इस गॉन अब यह क्या स्कोर किदर है इनका यह क्या दिखा रहे हो बाबर रन अट होगे भी sacrifice कर दिया अपने आपको हार्दिक पांडिया आ गए हैं जी क्यूंके रंस साहिए थे हमें या आजो आजो तीसरा भी आओ रिजी भाई तेज हो जो तुम शाभा भाई नाइस हो गया अच्छा स्टाट दिया गाइज हार्दिक पांडिया ने रिजवान पे जिम्हदारी शौट दे दी तेज होना पड़ेगा रन आट चांस है स्टीवन स्मिट स्लो हो गई यहां पे औ तोड़ थोड़ा काम है गाइस परिशानी हो रही है टेंचन हो रही है भी लास्ट बॉल है शादाब खान उन स्ट्राइक हैं यहां शादाब हिट आउट ऑफ पार्क बिग क्वेस्चिन यहां पाका टाइम हुआ है ओ भाई वाई वाट आफ फिनिश वाट अन एंड टो इस इनिंग एक सो पंदना वी विल टेक इट यार फाइटिंग टोटल लग गया है बोड की उपर ट्राइ करेंगे इनको पकड़ें गोरों को और आउट करें इनको भाई पाकसन इंडिया क पेस अटेक के तुरू एक सो पंदना पर पांच स्कोर अच्छा अब बॉलर्स पर से मेंदारी है शाहिना अफरीदी है भूमरा है नसीम शाह है फुलदीब की आदव है बॉलर्स अच्छे हैं शादाब खान खुद भी गेन बासी करेगा है बट अलेक्स हेल्स और ट्रैव क्या बाद अलेक्स हेल की पता ने इंग्लेंड इसको क्यों बायर किया वह भाई इतना बड़ा प्लेयरा नहीं यह बंदा गमाल का स्टाट मिला है और मैंने फिल्लिंग अभी भी सेट नहीं की मैंने जो डिपॉल्ट फिल्लिंग दी है मुझ उससे से जा रहा हूं बट ले गाइस आयम गॉइंग विथ आप बाउंसर यहां पर बाउंसर कैच अबे शैडी बहुत तेज है बहुत तेज है पकड़ शैडी ओ भाई बटेरा हाथ में आया बेरे मुझे लगा था निकल गिए बागए सीरिसली बट वाट टाट कैच भाई शादाब यहां पर ना कमाल क डिसमिस स्टीफ समित यहां पर लेट सी ओए शाट चार रंस के लिए भाई समित ने का है भाई कोई डिसमिस होने का सीन नहीं है फैंटी सीन है फुलाच ट्रेविस हैड डॉन स्ट्राइक आये और पॉल है जस्परिद बुम्रा के पास बुम्रा फुर्स बॉल्ट टू ट् और समित चार्ज ले रहा है एक रं एक और गाईस फॉल ये खुल स्ट्राइक ढार गेन पर ट्रेविस हैड चार ड्र्स के लिए यह तॉर गॉरी कोई ब mónस जएंट्रेविस हैड उन दचार्ज न नहीं बॉलाच बुम्रा ओट स्टीफ बॉल्ट इसर डिप रंस के लिए ऑ He caught it Zabardus catch By Hardik Pandya Level हो गया भाई शुकर करो जी Travis Head से जान चूटी वरना ये बना ले गया था मैं अचाथ Seriously जासा लग रहा था न Dangerous भाई Umra की अच्छी थेंकिंग Bouncer किया और Pandya ने कोई गलती है निकी 9 लंस पे Travis Head गया और डेंट पढ़ गया इस वक्त I think Puckka World 11 को Harry Brook आया है बल्ले बाजी करने गाई Bouncer to broke First ball Full edge Is gone 2 पे 2 What a wicket भाई निया बल्ले बाज जब भी आता है न तो पैर नहीं हिल रहे हो तो उसके Bouncer ने वही काम किया आगे ball की Drive करवाने के लिए अंदर को लाया थोड़ा स्विंग एंगल के साथ और क्या खुबसूरत कैश पकड़ा है मुहमद रिजवान ने बाकी काम पूरा कर दिया भाई First slip पे जाके कैश पकड़ा है लड़के ने बाई कमाल हो गया यार Level हो गया जी Under बे गया Harry Brook golden duck पे Dangerous बंदा था उनका out कर दिया हमने Guys अब आया जॉस बटलर जॉस दा बॉस शाहिन अफरीदी के पास गेंद है और मैं I think अपने Pacers से ही पहले over करवाता हूँ चार क्योंकि इनको मैंने dent शूरो में करना है Shot No ball तो नहीं कर दी No ball कर दी और Miss field पी होगी अब एक कर भाना दो मत कर देना पकड़े निरा कोली खड़ा वह यार मूह देखी चार रहा है कोली भाई क्या कर रहे हो यार आप दो वर्स में 25 पर तीन ओंस्राइक स्मिथ और छे रंस ओ भाई यूज 31-43 स्लो बॉल के साथ जा रहा हूँ कटर है कैच का चांस ओ ये जस्ट शॉट अफ़ी फिल्डर गाईस आइम गॉइंग विद आ लवली जॉरकर ओ इस ओ इस गॉन दैट इस प्लम बोल्ट प्लो जगा शाहिन पपना मत इस गॉन भाई निकल यहां से वाट आप बॉल भाई शाहिन का कमाल का बॉल फुल बॉल पैर पे आई स्मित के और पैर भी सिग गया गुटा सिग गया इसका भाई फ्रेक्चर हो गया मुझा लग रहा है जागे एक स्रेव अगरा करवा भाई निकल यार चल यह देखो गाईस दाट इस फुल दाट इस ट्रेट दाट इस प्लम प्रिलियंट बॉल स्टीव स्मित इस गॉन गाईस तेरा रंस पे लैन मैक्स्वल आगे इसी आउट के साथ मैक्सी को क्या किया जाए गाईस लास्ट बॉल चाहिन के स्पेल के 31-4-4 शुरू की तो पूरी टीम उडा दिया निकिम लास्ट बॉल गॉइंग विधा यॉर्कर एक खेल गया मैक्सी बॉस रेडी फॉर देट फिल प्लेट इट सुपर्बली दो रंस या एक रंस जस्ट रवान ओके बॉइस गाइस तीन ओवर्स का खेल तमाम होगे 32-4-4 है और हम फिल्डिंग को खोलने जा रहे हैं क्योंकि तीन ओवर्स का पावर प्ले था हमारे इस गेम में गाइस फिल्डिंग खुल चुकी है जस्ट पृइद बॉमरा अपना लास्ट ओवर करने के लिए आ रहे है 2-4-10 बॉमरा ने किया है दो विकट्स शाहिन ने ली थी हमारे पेसर्स ने कमाल कर दिया बट कैच का एकोड चांस घ्रोइद शर्मा खड़ा वह भी किदर एसर्कल ही नहीं आ रहा इजी कैच ना असानी से एसर्कल बट बट लोग कैच यहर काफी नीचे से पकड़ा है भाई मैक्सवल भी या यार यहां तो आउट होने लगे में शौपरों की तरह उड़ रही है इस वक्त ऑस्टेलिया इंग्लेंड 11 भाई नहीं खेल सकते हमारा पेस अटैक भी सबर दसके शाहिना फ्रीदी एक्स जस्पृत गुम्रा कमाल का डेडली किसम का अटैक होगा यह और आपको नजर भी आ रहे है गाईज लाइक कर दो अभी तक नहीं किया तो क्लैन मैक्सफिल का विकट भी ले लिए हमने लियम लिविंग स्टोन आगे है जिक्रीस पे एक और खतनाग प्लेयर बट मुकाबला है इस वा जस्पृत गुम्रा के साथ तो भाई पेचा तो पड़ेगा अच्छा स्लो करूं गाईज यह रेडियो का तेज के लिए I am going with a slow ball ठीके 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 पेस वेरी की भाई फिर भी 142 किलिमेटर हुई है बाल अमरा आज तो तेज गेंट कह रहा है गाईज पटलर ओन स्ट्राइक की खतनाग प्लेयर है गाईज और येस ये खतनाग प्लेयर है पहली गेंट से भाई अगला शुरू है और छे रंस के लिए फैंकी उसने भाई आउट अफ तपार के आँपे गाईज लास्ट बॉल है जस्परिद गुम्रा के स्पेल की और कटर और स्टॉन जस्परिद गुम्रा का जो तेज कटर करता है भाई बड़े बड़े बैट्समन इसने आउट किये में मुहमद रिजवान को बहुत बार बोल्ड किया वे इसने और इस तफ़ा लियाम लिविंग स्टोन शिकार हो है जस्परिद गुम्रा का भाई यह जौस बटलर के नाम बटलर यह एक मेन प्लेयर जो प्रीस पर आगया खड़ा देखते हैं पैट कमिंस कैन बैट कहां तक जाता है यह लोग क्या करते हैं काईस कुछ पता नहीं अभी बॉलिंग्स अबर दस्प्लेश्मेंट टीप मेंट विकेट पर फॉर ओवान हर्टिक पंड यह के पास सीधी गेंड इस कौन चल ले बेटा नेकल यहां से यह का हरकत किया इसने पैट कमिंस पागल हो गया गाइस प्रेशर ही लेके इतने जदा यारी कैसे आउट हो रहे है इन पे मैंने ऐसी क्वालिटी बॉलिंगर के प्रेशर डालाना कि यह तो बॉंदल के आउट हो है कप्तान उनका यह पैट कमिंस के यह बिलीव इट अभी दूसरा डिन के लिए कि दर भाग रहा था यह देको क्रीस से बाहर निकला है और सीधा डिरेक्ट हिट मारी है भई पढ़ने आने वहां से बारंडरी से अंडे बे गया जी आपको नाया जी मिचल स्टार्क आ गया है ओके स्टार्क जी आजाओ सारी जिम्हेदारी यह इस वक्त है जॉस बटलर के उपर जॉस के मजबूत कंदों के उपर शॉर्ट एक और लेकिन सीधा फिल्टर के हाथ में इस टाइम तो काईस फर्स्ट चेंज हम लेके हैं को अज तक जब से गया मैं यह ने कभी कुल्दीब से बॉलिंग ने की फर्स्ट टाइम में बॉल करहा हूं को देख ते और देख थे हैं मुझे बहुत बाइदावे अगर को इस पिनर मुझे लगता है ना जो पकड़े न यार ओ ब्रो प्लेस्मेंट परफेक्ट शॉट लास्ट बॉल कुल्दीब के ओवर की अभी तकाम या भी नहीं मिली और लास्ट बॉल पे बटलर ने रिवर्स स्वीप पे चार रंस दे दी हैं भाई यार शॉट्स खेल आ यार ये लास्ट बॉल नसीम शा की गोईंग ये आउट है ये चड़गी ओपर खुलदीब खुद नीचे है भाई कैच होना चाहिए कॉटन बॉल्ड अबे किदर चड़गी आजा अखो इस गौन क्या बात है जी आसमान पर चड़गी थी बॉल खुलदीब का एक लूपी बॉल फ्लाइट इट गेन पैदावे इजी सकायर कैच कभी इजी नहीं होते जोफरा आर्चर इसा आउट के साथ आगें जी और यह ऐसा ब्रेक होगा ने जैसे बाबराजम को बोल्ड यह दा दोजन निस के वर्ल्ड गप में और खिरियूसली चार रंस नाइसली प्लेट फिर उस जगा बॉल लेकिन इस तरफ विल्डिंग भाई शादाब खान प्रम पाकिस्तान चलो शेडी बहुत बड़ा ओवर है तीस बच जाना फेंटा नकाले ना यह नो मैच की कुछ मिना रहे लास्ट वबर के लिए कोस्बेग फिल्टर मौजूद आइटिंग यह चड़गी असमान पे इट नॉट लियर इंज्रस पेर ते वोग खत्म हुए इनिंग्स खत्म हुए आदल राशिद आ गये हैं जी इसको तो मैंने गुगली भी बोल्ट कर देने गाइस यह देखो शॉट है भाई शॉट है बाई इस पिच पर मैंने एक चीज़ का हिसाब लगा है जितना मैं गेंड आगे कर रहो इतना ब्रेक नहीं हो रहा अभी देखना अब ये गेंड चेक करना गाइस ये चेक करो गाइस अब ब्रेक होगा कैसा फोड़ा सब गुड लेंद पर जब गेंड़ा न वो ब्रेक हो रहा है यहां पर हलका हुआ लेकिन हुआ कुछ-कुछ उए ओए फ्लेस्मेंट भाई ये यार फाइटिंग स्टेल भाई आठ को 31 गाइस लास्ट ओवर डालने के लिए आ रहे हैं हाट दिख पंड या और कितना चाहिए इनको सब्सक्राइब तीस इकतिस चाहिए पहला गेंदी तेज यॉरकर फ्रम पंड या बोल्ड कर देया यार मजाज है और अलौट करने में अच्छी बॉल इस गॉन इस गॉन नसीम श्या ने ब्यूटिफल कैस्ट पकड़ा और गाइस पाकिसान इंडिया ने क्रश कर दिया यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया और इंग्लेंड की टीम को गाइस इतना टैलें इन दोनों टीम्स में यार कभी ऐसा पैसे एक्जिबिशन मैच होना चाहिए दोनों मिल के खेलें अगेंस्ट अफ द्रेस्ट ऑफ द वर्ल्ल या पिर इंग्लेंड ऑस्ट्रेलिया मतब दो आर्च राइवल्स को एक अठा कर दिया एससी कोई ऐसी सीरीज क्रवाइब बड़ा माजाएगा गाइस 29 नं से विंसमेटी के बाबरासम की ब्रि सब्सक्राइब कर दो चैनल को बेल आइकन को प्रेस कर दो अपना बहुत सा ख्याल लगना मिलती है नेक्स वीडियो के साथ टेक केर आला अफिस और गुडबाय फ्रॉम विली प्लेज